हेलो गाइस विलकम बैक टू दा बैट फायर गेमिंग यूटूब चैनल तो कैसे आप लोग आए होप आप लोग साभी बढ़िया होंगे तो आज हमारा जो है वो टी का इमोट आ चुका है फाइनली तो आपको बता दूए आपको किस तरह से मिलेगा जी हाँ 9 स्पीन के यह आप 9 प्रिमियम इस पीन करते हो तो आपको हांडेट परसंड यह जो इमोटा है आपको देखने को मिल जाएंगा तो गायस फटावट से आप लोग जो है ना इसके अंदर मैं नाइन प्रिमियम स्पीन मारते हूँ फटावट से देखते हैं मुझे कितने स्पीन के मिलता है तो हमारे तकरीबन साड़े चार सो डायमन इसके अंदर लग जाएंगे तो हम फट्टा बट से स्पीन करते हैं आप देख सकते हो नीचे में इस पीन भी दिखा रहा है कि आपको कितने डायमन के अंदर गैरंटेट मिलने वाला है तो अभी हमेरे दो स्पीन हो चुकि आप अग्र कि स्पीन ना कर रहेएं वारना आपका जाधा डायमन इसके अंदर खरच हो सकते है तो देख सकते हो अमको 25 इस पीन और फट्टा फिट से करने तो अभी हमारे 4 इस पीन बच्टे हो यह शाय्द से पर निकल सकते है नहीं ने निकल सकते है देखता है क्या वाला सीन यहां पे होता है मेरे को लग़ारा गरे ना पूरा-पूरा हमारा 450 डैमन लेकर ही मानेगा क्योंकि अभी हमारे को तीन स्पीन और करना है मेरे को नहीं लगता है शायद से मेरे को यह मिल जाएंगा देखता है गाईज फटटावट से अभी 2 स्पीन बचे है शायद दीते मेरे को लेकिन लास स्पीन में तो इनको देना पड़ेंगा क्योंकि 9 स्पीन के उपर यह आपको 100% मिलने वाला है तो देख लो guys फट्टापट से देखती है अभी तो लास स्पीन बच्चे अपन लोगों का आप तो अपनों को 100% ये मिलने ही वाला है तो बाई लोग चलो लास स्पीन कर लेते हैं लास स्पीन करते हैं आप देख सकते हो लास स्पीन किया और मेरे को ये 100% मिल गया क्योंकि नाइन इस्पीन के उपर इन लोगों ने कह रखा है कि अगर आप प्रिमियम नाइन इस्पीन मारते हो तो आपको देखने को मिल जाएंगा तो गाइस हमको देखने को यह मिल चुका है हमारे पास में हाथ चुका है भी फटापट से बैक चलते हैं और अपने कलेक्शन के इमोड के अंदर और जाकर इमोड से इसको एक क्यूप करते हैं और फिर आपको दिखाते है किस तरह से आपको यह इमोड देखने को मिलेगा वागी इमोड काफी सही है 450 डैमन में अगर आप इमोड लेते हो तो आपको बिलुकुल पूरेगा बिलुकुल मेरे वाइस में कोई घाटी वाली बात आपकी है ही नहीं तो फटापट से कर लो अगर आप टॉप भी कराना चाते हो तो अभी गुलुवल का भी चल रहा है आपको ओभी देखने को मिल जाएंगा देखसकते हैं आप 699 बढ़े चाइस वीडियो पसना है अपने दोस्तों में शेयर करो और इंफोर मेशन कैसी लगी मेरे को ज़रूर से बता देना कमेंड करकर